Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. और अभी यहाँ पर मैं एक स्पेशल क्लास ले रहा हूँ जिसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से हम conic section के क्वेश्चंस को करते हैं with using by short trick. तो शॉर्ट ट्रिक का इस्तेमाल करते हुए कुछ conic section के क्वेश्चन देखेंगे जो कि K V S, D triple S B and U P T G T P G T में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। इन क्वेश्चंस को कराने का उद्देश्य आपको शॉर्ट ट्रिक से सिखाना है। जैसे आपके पास कोई क्वेश्चन दिया गया है y square minus four y minus eight x plus four equals to zero, ये आपके पास कोई क्वेश्चन दिया गया है, ओके। और आपको क्या करना है, आपको इसमें निकालना है फाइंड वर्टेक्स। आपको इसकी वर्टेक्स फाइंड करनी है, आपको इसकी लेटस रेक्टम फाइंड करनी है, आपको इसका फोकस फाइंड करना है, पैराबोला, ओके। तो एक बात तो है कि इसने खुद ही दे दिया है कि ये पैराबोला है और वर्टेक्स लेटस रेक्टम फोकस भी पैराबोला में होते हैं। मेरा इशारा है कि अगर कोई सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन दिया गया हो तो उसको भी अपन पता लगा सकते हैं कि वो पैराबोला है कि नहीं है, या एलिप्स है, हाइपरबोला है, वो एक अलग सेगमेंट हो जाएगा। तो चलिए आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। देखिए यहाँ पर आपके पास जो क्वेश्चन दिया गया है वो दिया है y square minus four y minus eight x plus four equal to zero. तो सबसे पहले देखिए ये क्वेश्चन जो है ये वाई स्क्वायर डबल वेरिएबल है और एक्स सिंगल वेरिएबल है, मतलब ये एक्स की तरफ खुलेगा। ये जो क्वेश्चन है ये एक्स की तरफ खुलेगा। इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर से हम लोग वैसे नॉर्मल मेथड से करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए ये जो है एक्स का कोफिशिएंट वो जो होता है, एक्स का कोफिशिएंट जो होता है फोर ए हुआ करता है, okay. So coefficient of x equals to four a. तो इसकी ट्रिक याद रखिएगा, अगर y में है तो कोफिशिएंट ऑफ x, अगर y में डबल पावर है तो कोफिशिएंट ऑफ x, और अगर x में डबल पावर है तो कोफिशिएंट ऑफ y। तो ये y में डबल पावर है इसलिए कोफिशिएंट ऑफ x लेंगे। क्या है यहाँ पे देखिए, so I can take four a, मैं ब्लैक पेन यूज़ करता हूँ, आंसर ज़्यादा अच्छा लगेगा। So four a is equal to coefficient of x कितना है, माइनस एट है। So a is equals to minus eight by two, so a is equals to minus four, ठीक है। सॉरी uh, गलती हो गई मुझसे पहली लाइन में, ये फोर जाएगा और a equals to minus two. तो कोऑर्डिनेट के साथ a जो आया है ये आया है कितना, माइनस टू, ये आ चुका है। और अगर आप लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम की बात कर रहे हैं, लेटस रेक्टम, जो लेटस रेक्टम होता है वो कितना होता है? वो होता है मॉड फोर ए। तो मॉड फोर ए कितना आएगा अपने पास? एट यूनिट। तो पहला तो आंसर आ चुका हमारा लेटस रेक्टम कितने यूनिट होगा हमारे पास? लेटस रेक्टम हो जाएगा हमारा एट यूनिट। ओके, सो सीधी बात है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का मॉड, तो एक फॉर्मूला बना लीजिए कि जो अगर अब मैं बात करूं कि यदि आपके पास कोई इक्वेशन है तो अगर आपको उसका लेटस रेक्टम चाहिए तो क्या बनेगा लेटस रेक्टम? एक फॉर्मूला बन गया, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का मॉडुलस जो आएगा वो लेटस रेक्टम होगा। ओके, हाँ जी, अब बात करते हैं कि इसका वर्टेक्स क्या होगा, फिर बाद में हम फोकस निकालेंगे। तो अब वर्टेक्स निकालना है। देखिए जिस वेरिएबल में ये डबल पावर है उसके रिस्पेक्ट में आप इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए, taking x as a constant. तो आइए डिफरेंशिएट करते हैं। So we have equation y square minus four y minus eight x plus four equal to zero. ये हमारे पास इक्वेशन है। ये डबल पावर किस में है? वाई में है, तो इसको वाई को वाई के ही पदों में इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। ओके, तो ये हो गया कितना? टू वाई, ये हो गया माइनस फोर, ये हो गया माइनस एट एक्स, क्योंकि एक्स को हमने एज अ कांस्टेंट लिया है तो कांस्टेंट लेंगे तो डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो भी तो हो जाएगा, और फोर का भी ज़ीरो हो गया equal to zero. So two y minus four equal to zero, so two y is equals to four, it means y equals to two. तो y की वैल्यू हमारे पास क्या आ चुकी है? टू आ चुकी है। Y की वैल्यू आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, आपके पास x आ जाएगा। तो y की वैल्यू मैं इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करता हूँ, तो y का स्क्वायर फोर माइनस फोर टू ज़ा एट माइनस एट एक्स और प्लस का कितना है four equals to zero. Four minus eight हो जाएगा minus four minus eight x plus four equals to zero. Four से फोर कैंसिल, मतलब x equal to कितना आ गया? ज़ीरो। तो इस पैराबोला का जो वर्टेक्स है वो कितना आएगा? ज़ीरो कॉमा टू। इसका जो वर्टेक्स आएगा वो कितना आएगा इस पैराबोला का? ज़ीरो कॉमा टू, ठीक है ना। तो ये पर इसका वर्टेक्स आ गया है ज़ीरो कॉमा टू। इसको आप ऐसे बना लीजिए समझने के लिए, ये है। तो ये पैराबोला जो है ये इसका जो वर्टेक्स आएगा ये आएगा ज़ीरो कॉमा टू। चलिए, तो वर्टेक्स आ गया है ज़ीरो कॉमा टू। अब देखिए फोकस के लिए आपको शॉर्ट ट्रिक याद रखनी है। फोकस के लिए शॉर्ट ट्रिक ये है कि focus equal to vertex minus a comma zero, ये है आपका फोकस की short trick, vertex minus a comma zero. मतलब अगर आप वर्टेक्स से ए कॉमा जीरो को माइनस कर देंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा? फोकस आ जाएगा। तो देखिए वर्टेक्स आपके पास क्या निकला है? ज़ीरो कॉमा टू निकला है, और माइनस ए कितना निकला है? माइनस टू कॉमा ज़ीरो, ये है। तो इसको सॉल्व करते हैं तो ज़ीरो माइनस माइनस टू क्या हो जाएगा? Plus two, and two minus zero equal to कितना बन जाएगा? टू। सो ये आपके पास एक बहुत बढ़िया शॉर्ट ट्रिक है जिससे आंसर आप निकाल सकते हैं।
इस तरीके के क्वेश्चंस का यूजिंग conic section में जो आपके पास पैराबोला की इक्वेशन दी रहेगी, उसमें आपको अगर वर्टेक्स निकालना है, लेटस रेक्टम निकालना है, फोकस ऑफ द पैराबोला निकालना है, तो बहुत ईजिली आप इनको फाइंड कर सकते हैं।